नमस्कार, Money Guru की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। मैं हूँ स्वाति रायना और आप सभी को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत हम शुभकामनाएँ देते हैं। आज के इस खास शो में हम आपको बताएँगे financial planning के ऐसे थंब रूल जो किसी भी उम्र में अपनाकर आप बन सकते हैं आर्थिक रूप से सशक्त। और इसी विषय पर बात करने के लिए हमारे साथ दो खास मेहमान हैं, उनका परिचय करा देते हैं। हमारे साथ आज है पंकज मठपाल, एमडी ऑप्टिमा मनी, और Mohit Gang, CEO money front. Pankaj ji और मोहित, आप दोनों का बहुत धन्यवाद हम करते हैं हमारे साथ इस खास कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। आ, मौका बेहद ही खास है और इस खास अवसर पर आ, हम कोशिश करने वाले हैं कि कैसे निवेश के कर्तव्य पथ पर एक निवेशक चल सकते हैं और आ, किन निवेश के मंत्रों को वो अपना सकते हैं। एक एक करके आप दोनों से समझने की कोशिश करेंगे कि क्या आर्थिक आ, आ, मंत्र आप दोनों देने वाले हैं हमारे निवेशकों के लिए। मैं सबसे पहले पंकज जी आपसे जानना चाहती हूँ, वो कौन सा पहला ऐसा मंत्र है जो चाहे किसी भी उम्र का निवेशक ही क्यों ना हो, उसको अपनाकर ही वो निवेश के इस कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ सकता है?
स्वाति जी, आपको, मोहित भाई को और Zee Business के सभी व्यूअर्स को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ। स्वाति जी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है financial planning में और आपके जो भी फाइनेंशियल गोल्स हैं वो अचीव हो सके इसके लिए वो है Setting goals. आपके जो भी फाइनेंशियल गोल्स हैं वो पहले सेट करने चाहिए, वो तय करने चाहिए। अदरवाइज ये ऐसा है कि आप कहीं जा रहे हैं, आपको कहीं जाना है, बट ये नहीं पता कि जाना कहाँ पर है, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा।
इनका ये पॉइंट चलाने के बाद
तो इसके लिए ये ज़रूरी है कि आपके जो फाइनेंशियल गोल्स हैं वो सेट हों और उस हिसाब से फिर आप आगे इन्वेस्टमेंट की शुरुआत करना या जो भी किस तरह से अचीव करना है उस पर काम करें।
बिल्कुल, तो आपने कहा गोल सेटिंग, और गोल सेटिंग किस हिसाब से पंकज जी होनी चाहिए, क्योंकि आ, हर किसी के फाइनेंशियल जर्नी में तो हर किस्म के गोल आते हैं, तो कैसे आइडेंटिफाई करें?
बिल्कुल, देखिए जब बात होती है पर्सनल फाइनेंस की तो अक्सर पहले जो गोल होते हैं वो यही होते हैं कि आपको घर लेना है, गाड़ी लेनी है, बच्चों की एजुकेशन है या अपनी खुद की हायर एजुकेशन है उसके लिए भी कई बार प्लानिंग की जाती है, घूमने जाना है, Retirement Planning है। तो ये कुछ थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है या फिर इनमें से सारे के सारे गोल सभी के ना हो, बट जनरली ये सब गोल्स होते हैं। अब इसमें से कुछ गोल्स ऐसे होंगे जो कि शॉर्ट टर्म के होंगे, कुछ मीडियम टर्म होंगे और कुछ लॉन्ग टर्म के होंगे। तो जब आपको ये बात पता चल जाएगी कि कितना समय है आपके लिए अलग-अलग गोल्स के लिए, उस हिसाब से आप डिफरेंट असेट्स का चुनाव कर सकते हैं, डिफरेंट इन्वेस्टमेंट के प्रोडक्ट्स हैं उनका चुनाव कर सकते हैं। तो आपको ये ज़रूरी है कि गोल आपके रियलिस्टिक हों, आप मेजर कर सकें उनको, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है, स्पेसिफिक गोल हो, तो इन बातों का ख्याल आपको रखना चाहिए।
बिल्कुल, तो जो हमारे जो निवेश के पथ के अलग-अलग लक्ष्य होते हैं उनको पहचान कर आपको उस हिसाब से निवेश आप अपना आगे बढ़ाना है, जैसा पंकज जी ने बताया। आम तौर पर मोहित, हम देखते हैं कि हम बड़े-बड़े अपने लक्ष्य सेट कर देते हैं, क्योंकि लक्ष्यों के यहाँ पर बात ही हो रही है। आ, हम आज से पंद्रह साल के बाद या बीस साल के बाद आ, के लिए सोचते बहुत है, लेकिन कल के बारे में कम सोचते हैं, खासतौर पर जब financial planning की बात आती है। हमें लगता है कि चलिए कल की प्लानिंग तो हो जाएगी, कल मतलब कि बिल्कुल आने वाला जो समय है, लंबी अवधि की प्लानिंग को तो सीरियसली लेते ही हैं, लेकिन जो आने वाले कुछ ऐसे मोमेंट्स हैं या कुछ ऐसी स्थिति है जो कि अचानक से आ जाए, उसके लिए किस तरीके की प्लानिंग की जाए?
जी स्वाति, सबसे पहले आपको और सभी दर्शकों को गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं, हार्दिक बधाई। तो देखिए स्वाति, आई थिंक जो पर्सनल फाइनेंस का गोल्डन रूल है, जहां से शुरुआत होती है किसी भी प्लानिंग की, वो ये है कि आप अपने लिए एक रिजर्व कॉर्पस बनाएं, जिसे आप इमरजेंसी कॉर्पस बोल सकते हैं या फिर आप उसे एक तरह से कैश का पर्याय बोल सकते हैं, जो आपके पोर्टफोलियो में होना बहुत बहुत आवश्यक है। ये आपको ऐसे समय में मदद करता है जब अचानक से कुछ घटना हो जाए, आपका जॉब कहीं पर रिस्क में आ जाए, कहीं पर आपकी आमदनी पे कुछ दिक्कत आ जाए, या फिर आपकी जो आय चल रही है या उसमें किसी तरह की रुकावट आ जाए, बाधा आ जाए, कोई गैप आ जाए, तो हमेशा जहां आप शुरुआत करते हैं सेविंग्स की, वहां पर सबसे पहला पड़ाव है कि आप कम से कम छः से नौ महीने का जो कॉर्पस है उसे या तो एक स्वीप इन एफडी या फिर एक लिक्विड फंड या फिर अपने बैंक के खाते में बचा कर रखें, जिसे आप इमरजेंसी कॉर्पस बोलेंगे और जिसे ज़रूरत के समय पर आपको कभी घबराने की आवश्यकता ना हो, आपको कभी अपने बड़े निवेश को तोड़ने की आवश्यकता ना पड़े। तो ये इमरजेंसी कॉर्पस सबसे पहला और सबसे गोल्डन रूल है पर्सनल फाइनेंस का।
बिल्कुल, तो इमरजेंसी फंड बनाना, अचानक से आए खर्चों से निपटने के लिए इमरजेंसी फंड काफी ज्यादा कारगर साबित होता है। और जैसा मोहित बता रहे हैं, कम से कम छह से बारह महीने के खर्चों के बराबर इमरजेंसी फंड आप बनाइए। बैंक खाते में, एफडी में और कई लिक्विड फंड में भी इस पैसे को रखते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। बस पैसा लिक्विड होना चाहिए, मतलब जितना जल्दी आप जिसका इस्तेमाल हो उतना जल्दी आपके हाथ में आ जाए। अब सबसे इंपॉर्टेंट, अब बजट आने वाला है, जैसे पंकज जी, हम देश के बजट को तो देखेंगे ही, जिसका असर हमारे जेब पर भी पड़ेगा, लेकिन हमारा जो रोजमर्रा का बजट होता है जिसमें हमें अपने खर्चे, अपनी सेविंग्स का ख्याल रखना पड़ता है, उस बजट को कैसे तैयार करना चाहिए? क्योंकि ये तो हमारे हर महीने की जो आय है उससे हमें इसको मैनेज करना पड़ता है, तो क्या निवेश मंत्र इससे निकल कर आते हैं?
बिल्कुल स्वाति, देखिए आपने जो कहा अभी यूनियन बजट के बारे में कि देश का बजट आता है और अक्सर देखते हैं कि बजट के बाद इंडिविजुअल भी अपनी ओपिनियन देते हैं कि बजट में कमी रह गई, ऐसा होना चाहिए था। लेकिन अगर देखा जाए जो अपना घरेलू बजट है वो बहुत से लोग बनाने से चूक जाते हैं, नहीं बनाते हैं या बनाते हैं तो उस पर अमल नहीं करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि अपना जो बजट है घर का वो बनना चाहिए। बजट तय होगा तो आपको पता है कि कितना आपको खर्च करना है, कितना बचाना है और किस तरह से आप अपने जो भी आपका पैसा है उसको मैनेज कर सकते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि बजट नहीं बना होता है तो आपके पास पैसा होता है और तब भी आप खुलकर खर्च नहीं कर पाते हैं, क्योंकि आपको पता नहीं है कि मैं कितना बचा पाऊंगा इसमें से। तो हमेशा अगर तय कर लें कि कितना पैसा आपको आपके पास आ रहा है, जो भी आपके खर्चे हैं उसके कितना बचाना है, चाहे वो नीड्स हों या वांट्स हों। फिर उसके बाद जो आपके शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के जो भी गोल्स हैं उसके लिए जो पैसा सेव करना है, इन्वेस्ट करना है, उसको भी आपको एक मैंडेटरी तरीके से कि जो खर्च के साथ ही रखना है कि इतना पैसा तो मुझे आ, रखना ही है। ये सब बजट बनाएंगे तो बहुत आसानी से आप अपनी वांट्स के लिए, अपनी चाहतों के लिए भी अच्छे से पैसा बचा पाएंगे। तो इसके लिए जो आपने अच्छा एग्जाम्पल दिया कि देश का बजट अभी पेश होने वाला है, तो ये सही समय है कि अगर आपने अपना बजट नहीं बनाया है उसे ज़रूर बनाएं। और हमेशा हर प्रति व्यक्ति को, आप इन्वेस्ट कर रहे हो, इन्वेस्टर हैं या आप अभी शुरुआत कर रहे हैं, आपको बजट ज़रूर बनाना चाहिए।
हम्म बजट बनाने की क्योंकि बात हो रही जिसको पंकज जी ने बताया, आ, मोहित, जो नीड्स वांट्स जिसका जिक्र किया पंकज जी ने, आ, कई बार इसका संतुलन बिगड़ जाता है। तो क्योंकि हमारे फाइनेंशियल प्लानिंग में बहुत सारे रूल्स हैं, बहुत सारे फॉर्मूलाज हैं जिनका कई बार इस्तेमाल किया जाता है, हम कई बार उसका पूरा पालन नहीं भी कर पाते हैं, लेकिन हम क्या एक प्रपोर्शन रख सकते हैं कि हाँ इतना पैसा हम ज़रूरी खर्चों के लिए रखें, इतना कुछ अपने एंटरटेनमेंट के लिए रखें और कुछ पैसा तो हमें निवेश करना ही करना है जिसको छूना नहीं है हमें।
जी स्वाति, तो पर्सनल फाइनेंस में इन सभी चीज़ों के लिए कुछ बहुत ही मूलभूत से आपको फॉर्मूलाज दिए हुए हैं। तो एक बहुत ही बेसिक फार्मूला है फिफ्टी थर्टी ट्वेंटी का, जो ये कहता है कि 50 प्रतिशत जो भी आपकी आय है, जो भी आपकी मंथली इनकम है, उसका पचास प्रतिशत कम से कम आप अपनी ज़रूरतों पे खर्च करें, जो कि रोज़मर्रा का सामान हो गया, आपके घर का किराया हो गया, आपके खाने पीने की सामान हो गया, दूसरे बिल्स हो गए। तीस प्रतिशत आप डिस्क्रिशनरी एक्सपेंसेस, यानी कि अगर आप एक कुछ परचेज करना है, कुछ एसेट खरीदना है, कभी कोई वाइट गुड खरीदना है, थोड़ा सा ट्रैवल करना है, उस तरह के खर्चों पर आप डाल सकते हैं। और बीस प्रतिशत कम से कम मिनिमम बीस प्रतिशत आपको निवेश करना है। तो अगर आपके सौ रुपये की इनकम है तो बीस रुपया उसमें से हर महीने निवेश में जाना ही चाहिए। ये फॉर्मूला तब लागू होता है जब आप अपने निवेश के सफ़र की, आप अपने इनकम के सफ़र की शुरुआत कर रहे हैं। जैसे जैसे आपका सफ़र परवान चढ़ता है, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते हैं अपनी लाइफस्टाइल में, तो इस फॉर्मूले को धीरे धीरे चेंज होना पड़ता है। जब आप 40-50 की उम्र के आसपास पहुंच रहे हैं तो इस फॉर्मूले को आप उल्टा कर दीजिए, यानी अब आपका जो निवेश है, जो सेविंग्स हैं, वो 50% हो जाने चाहिए।
अब आपके जो डिस्क्रिशनरी एक्सपेंसेस हैं आप उसे 30 पे ही रखिए और आपकी जो ज़रूरतें हैं वो 20 पर आ जानी चाहिए, बिकॉज आपकी आमदनी बढ़ चुकी है, आपकी ज़रूरतें उतनी नहीं बढ़ेंगी, राइट। तो वहाँ पर आपको 20% में उसे लिमिट करना है और 50% तक आपको निवेश करना है। तो जब आप शुरुआत करते हैं इस प्रपोर्शन को धीरे-धीरे बढ़ाइए। 20 से 50 तक का ये जो सफ़र है आप इसे जितना जल्दी तय करेंगे उतना ही ज़्यादा वेल्थ क्रिएशन का प्रोसेस शुरू होगा, उतना ही ज़्यादा कंपाउंडिंग की जर्नी में आपको आ, अच्छा रहेगा। सबसे जो बेसिक बात यहाँ पर यह है स्वाति कि हमें एक चीज़ से बचना है, वो ये है कि आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया। अक्सर हम देखते हैं कि हमारे घरों में इसी तरह का फॉर्मूला चलता है, हम कमाते कम हैं खर्च ज़्यादा कर देते हैं। तो हमें अपनी आय से कम खर्चे को रखना है हमेशा। इस फंडामेंटल रूल का जब तक हम पालन करेंगे तब तक हमारा ये सफ़र अच्छे से चलता रहेगा।
पंकज जी, आ, हम बात कर रहे हैं पोर्टफोलियो में निवेश मंत्र की, चाहे किसी भी उम्र के ही आ, कोई निवेशक क्यों ना हो, उन सबके लिए ये निवेश मंत्र कारगर साबित होते हैं। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण जो मंत्र है वो है डाइवर्सिफिकेशन का। तो डाइवर्सिफिकेशन की क्या मह, महत्ता है एक पोर्टफोलियो के लिए और इसको अचीव कैसे किया जाए?
स्वाति, आपने बिल्कुल सही कहा। देखिए, हमने बात की कि गोल सेट करने चाहिए, आपके जो गोल हैं उसके हिसाब से इन्वेस्ट करना चाहिए, आपको इमरजेंसी फंड बनाना चाहिए। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आप एक ही तरह के प्रोडक्ट्स को हर जगह पर फिट नहीं कर सकते। आप यदि गोल सेट हैं, आपके शॉर्ट टर्म गोल्स हों या लॉन्ग टर्म गोल हों, तो उसके हिसाब से अलग अलग असेट क्लासेस में इन्वेस्ट करना बहुत ज़रूरी है। और इसकी एक इंपॉर्टेंस ये भी है कि डिफरेंट असेट क्लासेस, चाहे वो equity, debt, gold, silver, real estate, इनके बीच में जो कोरिलेशन होता है वो आ, कम या ज़्यादा हो सकता है। यदि एक पोर्टफोलियो में आप एक ही तरह के असेट रखेंगे तो या तो फिर आपको रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे या फिर हो सकता है कि किसी वक्त पर इकोनॉमी के हिसाब से, सिचुएशन के हिसाब से शायद नुकसान भी हो सकता है। तो पोर्टफोलियो में डाइवर्सिफिकेशन और असेट एलोकेशन ये होना बहुत ही ज़रूरी है। जब आप गोल तय कर लेते हैं, आपका रिस्क एपेटाइट क्या है वो आप समझ लेते हैं, कितना समय है आपके पास गोल्स को अचीव करने के लिए, उसके हिसाब से आपके लिए तय करना ज़रूरी है कि आप बेशक हर वक्त पर अलग अलग असेट क्लासेस में इन्वेस्ट करें, लेकिन उसकी मात्रा कैसे हो। जब आप बहुत शॉर्ट टर्म कर रहे हो तो शायद आप इक्विटी जैसे प्रोडक्ट्स में ना करें, आप डेट में ज़्यादा करें। अगर आप मीडियम टर्म कर रहे हैं तो आप हो सकता है कि मल्टीपल असेट क्लासेस में करें, इक्विटी भी हो, डेट भी हो, गोल्ड इत्यादि भी हो। लॉन्ग टर्म की बात करें तो ज़्यादा निवेश आपका इक्विटी में हो ताकि ज़्यादा ग्रोथ आपको मिल सके वहाँ पर। तो इस तरह से आपको पोर्टफोलियो में असेट एलोकेशन और साथ ही डाइवर्सिफिकेशन, मतलब यह है डाइवर्सिफिकेशन मतलब इक्विटी में भी कर रहे हैं तो आपके पास ऐसा नहीं कि एक ही सेक्टर या एक ही तरह के मार्केट कैप वाले शेयर्स हों या Mutual Funds हों, आपके पास large cap, mid cap, small caps या अलग अलग तरह के सेक्टर्स आपके पोर्टफोलियो में हों, तभी आप अपने जो गोल्स हैं उन्हें अचीव कर पाएंगे।
जी, तो डाइवर्सिफिकेशन बहुत ज़रूरी है किसी भी पोर्टफोलियो के लिए और डाइवर्सिफिकेशन का ही एक दूसरा पहलू है मोहित, एसेट एलोकेशन। ये शायद ऐसे हैं जो कि हाथ के हाथ चलते हैं, तो एसेट एलोकेशन के इस पर्पस को कैसे अचीव करना है एक पोर्टफोलियो में?
जी स्वाति, तो देखिए जैसा कहा, कहा भी जाता है कि चमन में इतलाते रंगे बू से बात बनती है। तो आप जब ये सारे अलग-अलग रंग हैं जो पंकज जी ने बताए, इक्विटी, फिक्स्ड इनकम, कमोडिटीज़, इन सबको एक साथ मिला देते हैं तो एक पोर्टफोलियो में एक शानदार चमक सी आ जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो सारे एसेट्स होते हैं ये नेगेटिवली कोरिलेटेड होते हैं या फिर पॉजिटिवली कोरिलेटेड नहीं होते, यानी इनकी चाल अलग-अलग चलती है। जब कभी एक एसेट यानी इक्विटी अच्छा करेगा तो हो सकता है डेट और कमोडिटीज़ थोड़ा स्लो करें, और जब डेट और कमोडिटीज़ आपको रिटर्न करेंगे तो अमूमन देखने में आया है कि इक्विटीज़ उस टाइम इतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते हैं। तो एक थंब रूल के हिसाब से अगर मैं समझाना चाहूँ इसे, और ये कोई स्टैंडर्ड फार्मूला नहीं है, ये सब पे अप्लाई नहीं किया जा सकता है, बट फिर भी अगर मैं इसे समझाना चाहूँ तो आपके जो सौ रुपये हैं उसमें से आप दस रुपये टैक्टिकल पोर्टफोलियो के लिए या फिर जैसे आप कहेंगे सैटेलाइट पोर्टफोलियो के लिए अलग से रख लीजिए। इससे आप चाहें तो ट्रेडिंग कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो आपको कुछ अलग ही एसेट लेना है, कभी आपको कुछ सिक्लिकल खेल खेलना है, स्टॉक लेना है तो आप वो कर सकते हैं। जो नब्बे रुपये हैं वो आपका स्ट्रैटेजिक पोर्टफोलियो है, जो लंबी अवधि का पोर्टफोलियो है, जो वेल्थ क्रिएशन के लिए है, जो जनरेशनल वेल्थ के लिए है। यहाँ पर इस नब्बे रुपये को अगर मैं एलोकेट करना चाहूँ तो इसका जो सत्तर प्रतिशत है यानी इसमें से तिरसठ रुपये आपके इक्विटी में चले जाएंगे, बीस प्रतिशत यानी अट्ठारह रुपये आपके डेट यानी फिक्स्ड इनकम में चले जाएंगे और दस प्रतिशत यानी नौ रुपया आपका कमोडिटीज़ में, जो कि सोना चांदी कहीं भी जा सकता है। तो ये बहुत ही मोटा-मोटी तरीके से मैंने आपको एक एसेट एलोकेशन का एक, एक आकार सा दिया है। सभी निवेशक अपने अपने रिस्क एपेटाइट, अपने टाइम होराइजन, अपने गोल्स के हिसाब से इसको चेंज कर सकते हैं। बट इसमें खास बात यह है कि आप जब इसे रीबैलेंस करने जाते हैं, जो कि हम बोलते हैं कि हमें पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करना चाहिए, तो हर छः महीने साल भर की अवधि में आप इसे इसका अवलोकन कीजिए और देखिए कहाँ क्या गलत चल रहा है। बट वो रीबैलेंसिंग एक एसेट से दूसरे एसेट में होनी चाहिए। वो रीबैलेंसिंग ये नहीं हो सकती कि आप एक स्कीम से निकालकर दूसरी इक्विटी स्कीम में जा रहे हैं, पुराने स्कीम को बेच के नया एनएफओ ले रहे हैं, तो उसमें चर्निंग नहीं करना है, उसे रीबैलेंस करना है, यानी उसे सही मात्रा में, सही अनुपात में अपने एसेट एलोकेशन के स्वरूप में वापस लेके आना है। और अगर कोई निवेशक इसे रेगुलरली डिसिप्लिन तरीके से करता है तो कोई इसमें दो राह नहीं है कि आपका जो पोर्टफोलियो है वो बहुत अच्छी तरह से चलेगा और बहुत ही बड़ी रकम को आप जुटा पाएंगे आने वाले भविष्य के लिए।
हम्म बिल्कुल। तो एसेट एलोकेशन, डाइवर्सिफिकेशन, इन दोनों को कैसे आप पोर्टफोलियो में अचीव करें, इस पर राय दी पंकज जी और मोहित ने। अब सबसे ज़रूरी, हम निवेश की ठान तो लेते हैं पंकज जी, लेकिन हमें कई बार जानकारी नहीं होती और इस चक्कर में या तो हम गलत जगह पर निवेश कर देते हैं या तो हम मिस सेलिंग का शिकार हो जाते हैं। तो बाजार को समझकर निवेश कैसे किया जाए?
बिल्कुल, देखिए स्वाति, अभी मोहित ने जैसा बोला कि पोर्टफोलियो को समय समय पर रीबैलेंस करना चाहिए। आप कैसे करेंगे आप रीबैलेंस, इसके लिए आपको जानकारी होनी चाहिए कि कौन सा वक्त किस तरह के असेट के लिए बेहतर है। तो आपको नॉलेज गेन करना ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। लर्निंग जो है इस मार्केट में बहुत ज़रूरी है। यदि आप एक अच्छा निवेशक बनना चाहते हैं तो आपको अपडेट रहना होगा और हमेशा आप अलग-अलग असेट क्लासेस के बारे में, आप मार्केट के बारे में, इकोनॉमी के बारे में जानकारी जुटाते रहिए, ताकि एक तो ये ज़रूरी है कि आपके रिस्क के हिसाब से आप पोर्टफोलियो को रिव्यू करें और रीबैलेंस करें। दूसरी बात, समय के अकॉर्डिंग, क्योंकि हम जानते हैं, हमने देखा कुछ समय में स्मॉल कैप ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। अब निवेशक अगर ये नहीं समझते हैं कि किस वक्त पर ये असेट क्लास या ये मार्केट कैप अच्छा परफॉर्म करेगा, आगे आप कौन सा मार्केट कैप अच्छा परफॉर्म कर सकता है, किस वक्त पर गोल्ड अच्छा परफॉर्म करेगा, तो इसके लिए लर्निंग बहुत ज़रूरी है। तो ओवरऑल यदि बात की जाए, किसी भी निवेशक को आ, हमेशा इस बात पर फोकस करना चाहिए कि वो आ, सभी असेट क्लासेस के बारे में, मार्केट के बारे में, इकोनॉमी के बारे में जानकारी जुटाते रहें।
बिल्कुल, तो बाजार के बारे में जानकारी समझना बेहद जरूरी है, सही जगह लक्ष्य को समझकर निवेश करना जरूरी है। एसेट एलोकेशन, डाइवर्सिफिकेशन की अहमियत के साथ आप एक जागरूक निवेशक भी बन सकते हैं और आर्थिक आजादी की तरफ भी बढ़ सकते हैं। कुछ निवेश मंत्रों की आज हमने बात की। पंकज जी, मोहित, आप दोनों का बहुत धन्यवाद करते हैं हम आज के हमारे इस खास कार्यक्रम में हमारे साथ इस चर्चा में शामिल होने के लिए। Money Guru में बस इतना ही।